आगे देखिए, पूर्व और नूतन का जहाँ मेल होता है वही उच्च संस्कृति की उपजाऊ भूमि है। ऋग्वेद के पहले ही सूक्त में कहा गया है कि नए और पुराने ऋषि दोनों ही ज्ञान रूपी अग्नि की उपासना करते हैं। देखिए, पूर्व और यानी कि पुराने और नए का जहाँ मेल होता है, यानी कि पुरानी संस्कृति और जो हमारी नई संस्कृति है उसका जहाँ मेल होता है वहीं क्या होता है, वही संस्कृति की उपजाऊ भूमि कही जा सकती है। और इसी प्रकार ऋग्वेद के पहले सूक्त में भी यह कहा गया है कि नए ऋषि और जो पुराने ऋषि थे सभी क्या करते थे, ज्ञान रूपी अग्नि की उपासना करते थे। यानी कि सभी क्या करते थे, एक उसी ज्ञान को आगे, ज्ञान का संवर्धन करते थे, ज्ञान को आगे बढ़ाते थे और हमें लाभान्वित करते थे। यही अमर सत्य, लेकिन संस्कृति को दोनों ने अपनाया है, संस्कृति की अच्छी बातों को दोनों ने अपनाया है। यही अमर सत्य है। कालिदास ने गुप्तकाल की स्वर्ण युगीन भावना को प्रकट करते हुए लिखा है कि जो पुराना है वह केवल इसी कारण अच्छा नहीं माना जा सकता और जो नया है उसका भी इसी इसीलिए तिरस्कार करना उचित नहीं। ठीक है, पुराने को केवल हम इसी पुराना कहकर हम उसका तिरस्कार नहीं कर सकते हैं कि भाई पुराना है ये, लेकिन पुराने में बहुत सी बातें, पुरानी संस्कृति में बहुत सी चीज़ें हमारे लिए अच्छी हैं और हमारे लाभ, हमारे जीवन को लाभ लाभ पहुंचाती हैं, तो हमें उन्हें अपनाना चाहिए। और नए का भी हम इसलिए तिरस्कार नहीं कर सकते कि ये सब तो नया नया है, नया नया हमें नहीं अपनाना चाहिए, नया भी हमें अपनाना चाहिए। लेकिन दोनों में जो कुछ अच्छा है वो हमें अपनाना चाहिए। बुद्धिमान दोनों को कसौटी पर कसकर किसी एक को अपनाते हैं। ठीक है, जो बुद्धिमान लोग हैं वो अपनी बुद्धि की कसौटी पर कसकर किसी एक को अपनाते हैं। जो मूढ़ हैं उनके पास घर की बुद्धि का टोटा होने के कारण वे दूसरे के बुलावे में आ जाते हैं। लेकिन देखिए जो मूढ़ हैं यानी कि मूर्ख हैं वो क्या करते हैं, घर की बुद्धि का टोटा यानी कि वो स्वयं अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं, नहीं करते हैं और उसकी कमी, टोटा होने के कारण यानी कि कमी होने के कारण दूसरे के बुलावे में आ जाते हैं। जैसे कि बहुत से, अब हम कह सकते हैं कि बहुत से मूर्ख हमारे जो समाज में हैं कि अब वो सब पश्चिमी सभ्यता का अंधानुकरण करते चले जा रहे हैं। बस उन्हें मतलब नहीं है कि क्या ये हमारे देश में या हमारे हमारी जो भारत की जलवायु है, ये चीज़ें इनमें क्या महत्वपूर्ण हैं, लेकिन वो बस अंधानुकरण करते जा रहे हैं, अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं करते।
गुप्त युग के ही दूसरे महान विद्वान श्री सिद्धसेन दिवाकर ने कुछ इसी प्रकार के उद्गार प्रकट किए थे, यानी कि इसी प्रकार की कुछ बातें उन्होंने भी कही हैं। देखिए ये सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में क्लोज है, इन्हें देखिए। जो पुरातन काल था वह मर चुका, वह दूसरों का था। आज का जन यदि उसको पकड़ कर बैठेगा तो वह भी पुरातन की तरह मृत हो जाएगा। पुराने समय के जो विचार हैं वे तो अनेक प्रकार के हैं। कौन ऐसा है जो भली प्रकार उनकी परीक्षा किए बिना अपने मन को उधर जाने देगा? ठीक है। अथवा जो स्वयं विचार करने में आलसी है वह किसी निश्चय पर नहीं पहुंच पाता। जिसके मन में सही निश्चय करने की बुद्धि है उसी के प्रचार, उसी के विचार प्रसन्न और साफ सुथरे रहते हैं। जो यह सोचता है कि पहले आचार्य और धर्म गुरु जो कुछ कह गए हैं वह सच्चा है, उनकी सब बात सफल है और मेरी बुद्धि या विचार शक्ति टुटपुंजिया है, ऐसा बाबा वाक्यम प्रमाण के ढंग पर सोचने वाला मनुष्य केवल आत्महनन का मार्ग अपनाता है। अब देखिए यहाँ पर लेखक की जो भाषा है उसे हम यहाँ पर इस पैराग्राफ में तो कई बार आया है, एक व्यंग्यात्मक शैली का यहाँ उदाहरण प्रस्तुत हो रहा है। इससे पहले बुद्धि का टोटा होना और इधर देखिए बाबा वाक्यम प्रमाण, ठीक है, और इस तरह की बातों से कहीं ना यहाँ लेखक ने व्यंग्यात्मक शैली का भी प्रयोग किया है। यहाँ लेखक यही कह रहे हैं कि जिनके पास अपनी बुद्धि का टोटा है, बुद्धि की कमी है, जो अपनी बुद्धि का प्रयोग नहीं करते, कुछ लोग क्या करते हैं पुराना सब कुछ अपनाने अपना लेते हैं, जबकि वो ये नहीं सोचते कि इस समय और काल और परिस्थितियों में क्या यह बातें फिट होती हैं, यह बातें अपनानी चाहिए। तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन का स्वयं ही हनन कर लेता है, क्योंकि वह समय के साथ और अपनी बुद्धि की कसौटी पर बिना कसे चीज़ों को अपना लेता है। बाबा वाक्यम यानी कि जो पुराने बाबा, धर्मगुरु जो भी कुछ कह जाते थे, कुछ लोग उन्हें भी एज it is ऐसे के ऐसे ही उन्हें अपना लेते हैं। वे ये नहीं सोचते कि क्या इस समय हमें हमें ना इन्हें अपनाना अच्छा होगा, श्रेयस्कर होगा। तो और यहाँ पर हम कह सकते हैं यहाँ पर लेखक की शैली व्यंग्यात्मक शैली है। मनुष्य के चरित्र मनुष्यों के कारण स्वयं मनुष्यों द्वारा ही निश्चित किए गए थे। यदि कोई बुद्धि का आलसी या विचारों का दरिद्री बनकर हाथ में पतवार पतवार लेता है तो वह कभी उन चरित्रों को पार नहीं कर पार नहीं पा सकता जो अथाह हैं और जिनका अंत नहीं।
जिस प्रकार हम अपने मत को पक्का समझते हैं, वैसे ही दूसरों का मत भी हो सकता, मत भी तो हो सकता है। दोनों में से किसकी बात कही जाए। इसीलिए दुराग्रह को छोड़कर परीक्षा की कसौटी पर प्रत्येक वस्तु को कस कर देखना चाहिए। अब यहाँ पर लेखक यही कह रहा है, पहले भी मैंने ये बताया है, लेखक पर वो केंद्रीय भाव में बताया है कि प्रत्येक मनुष्य का जो चरित्र है वो हम ही मनुष्य ही क्या करता है, निर्धारित कर देता है, निश्चित कर देता है। ठीक है। और बुद्धि का आलसी, यदि कोई बुद्धि का आलसी या विचारों का दरिद्री, यानी कि विचार, विचारों का कैसा रूप होता है, संकुचित रूप होता है, तो ऐसा बनकर हम किसी के भी चरित्र के लिए कोई टिप्पणी नहीं कर सकते। उसके लिए हमें क्या करना होगा, अपने दुराग्रह, जो अपने पहले से जो अपने उस व्यक्ति के प्रति बुरे आग्रह, बुरे विचार जो हैं, उन्हें छोड़कर, उन्हें एक तरफ रखकर, तब हमें परीक्षा की कसौटी पर प्रत्येक व्यक्ति के मनुष्य, प्रत्येक मनुष्य के चरित्र को कसना होगा। तब जाकर हम किसी भी व्यक्ति के बारे में हमें यह कहना चाहिए या किसी भी मनुष्य के चरित्र का निर्धारण करना चाहिए कि ये मनुष्य कैसा है। गुप्तकालीन संस्कृति के ये गूंजते हुए स्वर प्रगति, उत्साह, नवीन पथ संशोधन और भारमुक्त मन की सूचना देते हैं। राष्ट्र के अर्वाचीन ये स्वर, यानी कि ये जो पैराग्राफ लिया है, राष्ट्र के अर्वाचीन अर्वाचीन जीवन में भी इसी प्रकार का दृष्टिकोण हमें ग्रहण करना आवश्यक है। ठीक है, राष्ट्र के जो आने वाले नवीन, पुराने नहीं, नवीन आने वाले जीवन में भी हमें इसी दृष्टिकोण को ग्रहण करना चाहिए। कुषाण युग के आरंभ की मानसिक स्थिति का परिचय देते हुए महाकवि अश्वघोष ने तो यहाँ तक कहा था कि राजा और ऋषियों ने उन आदर्श चरित्रों को जिन्हें पिता और जीवन में पूरा नहीं कर सके, उन्हें पुत्रों को कर दिखाया, उन्हें पुत्रों ने कर दिखाया। यानी कि वही है कि जो जो चीज़ अच्छी नहीं लगी पुत्रों को अपनी संस्कृति में, वो उन्होंने नहीं अपनाई और जीवन में कुछ अलग करके दिखाया। राज्ञाम ऋषीणाम चरितानि तानि कृतानि पुत्रेर कृतानि पूर्वे। नए और पुराने के संघर्ष में इस प्रकार का सुलझा हुआ और साहसपूर्ण दृष्टिकोण रखना आवश्यक है। इससे प्रगति का मार्ग खुला रहता है, अन्यथा भूतकाल कंठ में पड़े खटखटे की तरह बार बार टकराकर हमारी गाड़ियों को तोड़ता रहता है।
अब देखिए, लेखक यहाँ कह रहे हैं कि हमारी जो प्रगति का मार्ग है वो कैसा है, नए और पुराने दोनों के संघर्ष में हमारी प्रगति का मार्ग रुकना नहीं चाहिए। केवल भूतकाल को हमें की लीक को ही हमें नहीं पीटना चाहिए। जो कुछ पुराना है वो सब कुछ हमारे लिए अच्छा है, ऐसा सोचकर हमें उसे अपनाना नहीं चाहिए। उसको भी हमें अपनी बुद्धि की कसौटी पर कसना चाहिए। नहीं तो भूतकाल क्या कर सकता है, हमारी कंठ में पड़े खटखटे की तरह बार बार टकराकर हमारी गाड़ियों को तोड़ता रहता है। जीवन रूपी जो हमारी गाड़ी है इसको हानि पहुंचाता रहता है। भारतवर्ष जैसे देश के लिए यह और भी आवश्यक है कि वह भूतकाल की जड़ पूजा में कहीं फंसकर उसी को संस्कृति का अंग न मानने लगे। भूतकाल की रूढ़ियों से ऊपर उठकर उसके नित्य अर्थ को ग्रहण करना चाहिए। आत्मा को प्रकाश से भर देने वाली उसकी स्फूर्ति और प्रेरणा को प्रेरणा स्वीकार करके आगे बढ़ना चाहिए। देखिए, भारत एक विकासशील देश है, तो विकास जैसे भारत जैसे देश के लिए तो ये और भी अधिक आवश्यक हो जाता है कि वो पुरानी रूढ़ियों में न पड़ न पड़ जाए और अपने जो विकास की गति है उसको नहीं अवरुद्ध कर दे। जब कर्म की सिद्धि पर मनुष्य का ध्यान जाता है तब वह अनेक दोषों से बच जाता है। ठीक है, जब अब यहाँ लेखक क्या है, कर्म का महत्व बता रहे हैं कि कर्म यदि व्यक्ति करेगा, कर्म की सिद्धि पर मनुष्य का ध्यान जाता है, यानी कि उस पर वो अधिक विश्वास करता है, कर्म करता है, तो अनेक दोषों से वह बच जाता है। जब कर्म से भयभीत व्यक्ति केवल विचारों की उलझन में फंस जाता है तब वह जीवन की किसी नई पद्धति या संस्कृति को जन्म नहीं दे पाता। यानी कि कर्म से यदि व्यक्ति भयभीत हो जाता है तो वो आगे बढ़ ही नहीं सकता और किसी भी नई पद्धति और संस्कृति को जन्म देने का तो प्रश्न ही नहीं होता। अतएव आवश्यक है कि पूर्वकालीन संस्कृति को के जो निर्माणकारी तत्व हैं उन्हें लेकर हम कर्म में लगे और नई वस्तु का निर्माण करें। ठीक है, अब यहाँ कवि कह, लेखक कहते हैं कि जो हमारी पूर्वकालीन पुरानी जो संस्कृति है उसके जो निर्माणकारी तत्व हैं, निर्माण देखिए किन चीज़ों से हो सकता है, कोई लाभ लाभान्वित बातों से ही जो लाभ हमें पहुंचाए ऐसी चीज़ों से ही हमारा निर्माणकारी तत्व वे हमारे लिए हो सकते हैं। जो पुरानी संस्कृति में जो कुछ अच्छा है, निर्माणकारी तत्व हैं, उन्हें हमें ग्रहण करना चाहिए और तभी हमें कर्म में लगे रहना चाहिए, तभी हम क्या कर सकते हैं, नई वस्तु का या नई संस्कृति का निर्माण कर सकते हैं और अपने देश का विकास कर सकते हैं। इस प्रकार भूतकाल खाद बनकर विशेष उपयोगी बनता है।
तो इस प्रकार हम कह सकते हैं, यहाँ यदि हम अपनी बुद्धि की कसौटी पर कसते हुए पूर्वकालीन बातों को अपनाते हैं तो यहाँ भूतकाल किसका कार्य करता है? खाद का कार्य करता है। जिस प्रकार पौधों में खाद दी जाती है और तब उनका विकास होता है, वो बड़े होते हैं, तो उसी प्रकार यहाँ भूतकाल उस अवस्था में खाद का कार्य करता है। भविष्य का विरोध करके पदे पदे उसके जूझने में और उसकी गति कुंठित करने में भूतकाल का उपयोग किया जाता है। पदे पदे यानी कि पग पग पर जूझने में उसकी गति कुंठित करने में भूतकाल का उपयोग किया जाता है। तब नए और पुराने के बीच एक खाई बन जाती है और समाज में दो प्रकार की विचारधाराएं फैलकर संघर्ष को जन्म देती हैं। ठीक है, अब कुछ चीज़ें समाज में ऐसी पैदा हो जाती हैं कि जो कि भविष्य का विरोध करके क्या करती हैं, कुंठित अपनी मान्यताओं को लेके चलती हैं। तो यही आकर दो विचारधाराएं हमारे समाज में बन जाती हैं। एक जो कि पुरानी लीकों को पीटती रहती हैं और भले ही वो हमारे लिए, वो बातें हमारे लिए अच्छी नहीं हो, श्रेयस्कर नहीं हो, हमें लाभ न पहुंचाएं। और दूसरी तरफ वे मान्यताएं होती हैं जो कि सब कुछ नया नया अपनाना चाहती हैं। हमें अपने भूतकालीन साहित्य में से आत्मत्याग और मानव सेवा का आदर्श ग्रहण करना होगा। देखिए, सबसे जो प्रमुख, जो अच्छी बातें भूतकाल में साहित्य में हमें पढ़ने को मिलती हैं, देखने को मिलती हैं, वो क्या है? आत्मत्याग और मानव सेवा। ये दोनों ही आदर्श हमें वहाँ से ग्रहण करने होंगे। अपनी कला में से आध्यात्मिक भावों को प्रतिष्ठा और सौंदर्य विधान के अनेक रूपों और अभिप्रायों को पुनः स्वीकार करना होगा। अपने आदर्श, अपने दार्शनिक विचारों में से उन दृष्टिकोणों को, उस दृष्टिकोण को अपनाना होगा जो समन्वय, मेल जोल, अपने उच्चाशय वाले धार्मिक सिद्धांतों को मतकर उनका सार ग्रहण करना होगा। उच्चाशय यानी कि अच्छी विचारधारा वाले जो धार्मिक सिद्धांत हैं। उच्च आशय, उच्च धन आशय, तो जो उच्च आशय, अच्छी विचारधारा वाले, अच्छी सोच वाले जो धार्मिक सिद्धांत हैं, हमें उनको मत कर, यानी कि उनको भी हमें अपनी बुद्धि पर कसौट, बुद्धि की कसौटी पर कस कर उसे हमें क्या करना होगा, ग्रहण करना होगा। यही क्या है, एक मात्र नियामक दृष्टिकोण है। धर्म का अर्थ संप्रदाय या मत विशेष का आग्रह नहीं है। ठीक है, धर्म को केवल हम एक संप्रदाय विशेष की परिधि में नहीं समेट सकते। ठीक है, धर्म विभिन्न जो हमारी संस्कृति है, हमारा जो पूरा समाज है, उसको वो हमारा सभी का आईना होता है।
रूढ़ियाँ रुच, रूढ़ियाँ रुचि भेद से भिन्न होती रही हैं और होती रहेंगी। धर्म का मथा हुआ सार है प्रयत्न पूर्वक अपने आप को ऊँचा बनाना। देखिए जो विभिन्न रुचि भेद यानी कि विभिन्न विभिन्न प्रकार के जो हमारे मत मत होते हैं, कुछ चीज़ें हमें अच्छी लगती हैं, रुचि हम लेते हैं, तो उन्हीं के अनुसार क्या बन जाती है, रूढ़ियाँ बन जाती हैं कि हम एक ही चीज़ को जो हमारी रुचि के अनुसार अच्छी हमें लगती है, केवल हमें अच्छी लगती है, दूसरों को नहीं अच्छी लगती वे बातें, तो वो हम उन्हें अपनाते जाते हैं, अपनाते जाते हैं, तो वो क्या बन जाती है, रूढ़ियाँ बन जाती हैं। ठीक है, तो वे क्या होती है, भिन्न होती हैं। धर्म का मथा हुआ सार है प्रयत्नपूर्वक अपने आप को ऊँचा बनाना। धर्म का देखो प्रमुख जो मथा मथा हुआ यानी कि जो बुद्धि के प्रयोग से जो एक सार निकलता है वो क्या है, प्रयत्नपूर्वक अपने आप को ऊँचा बनाना। प्रयत्न, हमें बस केवल वह प्रयत्न करना है जो कि हमें विकास के मार्ग पर अग्रसर करता रहे। उसके लिए हमें ऐसा नहीं करना चाहिए कि किसी केवल पुराने को ही अपनाना है या नई को ही अपनाना है, हमें जो भी कुछ हमारे लिए अच्छा है उसे अपनाना है। जीवन को उठाने वाले जो नियम हैं वे जब आत्मा में बस, बसने लगते हैं तभी धर्म का सच्चा आरंभ मानना चाहिए। साहित्य, कला, दर्शन और धर्म से जो मूल्यवान सामग्री हमें मिल सकती है उसे नए जीवन के लिए ग्रहण करना यही सांस्कृतिक कार्य की उचित दिशा और सच्ची उपयोगिता है। देखिए, साहित्य, कला और दर्शन, धर्म, इन सबसे जो कुछ मूल्यवान हमें प्राप्त सामग्री है वो हमें ग्रहण करके अपने जीवन को आगे बढ़ाना चाहिए, अपने जीवन में वो अच्छी बातें ग्रहण करनी चाहिए। यही क्या है, संस्कृति की उचित दिशा है, यानी कि सही मार्ग है और सच्ची उपयोगिता भी तभी हो सकती है हमारी संस्कृति को अपनाने की, जबकि हम अच्छी अच्छी अपने लाभकारी बातों को केवल अपनाएं, लाभकारी जो हमारी संस्कृति उसी को अपनाएं। ठीक है, यहाँ आपका ये पाठ खत्म होता है। आगे शब्दार्थ दिए हैं। प्रवृत्ति, मन का किसी विषय की ओर झुकाव, है ना, यानी कि प्रवृत्ति यानी कि प्रवृत्ति के का अर्थ होता है विशेषता। तो यानी कि हमारी विशेष, हमारा जो एक विशेष झुकाव है वो किस किस विषय की ओर है, तो ये प्रवृत्ति कहलाती है। भावी, भविष्य का आगामी आने वाला, सहस्त्रों, हजार, हजारों, नानात्व, विविधता, चरैवेति, चलते रहो, पुरातन, पुराना, प्राचीन, आत्महनन, स्वयं को मारना, अपनी आत्मा का हनन करना, स्वयं को मारना, समन्वय, मेल, संयोग, नियामक, नियम निर्धारित करने वाला, मूर्तिमान, साकार, है ना, साकार यानी कि जिसका कोई आकार हो, मूर्तिमान कहलाता है। भुवन, संसार, संवर्धन, वृद्धि, संवर्धन, वृद्धि कह लो, विकास भी हो सकता है। गुरुतर, बड़ा, टुटपुंजिया, हल्का, निम्न स्तर का, अर्वाचीन, नवीन, नया, समवाय, समूह, झुंड, संप्रीति, मैत्री भाव। ठीक है, ये इसके शब्दार्थ हैं। आगे इसके प्रश्न दे रखे हैं जो कि आपको पाठ को पढ़ने पर और तो आप उनको।